हाय फ्रेंड्स, आज हम बनाने जा रहे हैं 15 मिनट में crispyjalebi. तो चलिए शुरू करते हैं जलेबी बनाना। इसके लिए हमें चाहिए 1 कप maida, 1 Eno sachet, 2 cup sugar, घी और थोड़ा सा Refined oil. सबसे पहले हम चाशनी बनाएंगे। इसलिए हमने 2 कप चीनी ली है और उसमें 1 कप पानी डाला है। इसे बॉईल करेंगे और बस उसके बाद बंद कर देंगे। अब इस चाशनी में हमने थोड़ा सा Edible colour डालना है, जो येलो कलर आता है। हमें चाशनी को बहुत ज़्यादा देर तक नहीं उबालना, एक बॉईल आते ही, एक उबाल आते ही इसको बंद कर देना है। ये येलो कलर से ही हमारी जो जलेबी है उसमें डिज़ायरेबल येलो कलर आएगा, तो इसलिए हमें उतना ही कलर डालना है। अब हमने एक बर्तन में 1 कप maida लिया, जिसमें 1 चम्मच देसी घी डाला। इस देसी घी को हमने हल्के हाथ से अच्छे से इसमें मिक्स करना है, जैसे हम मोइन करते हैं जब हम मत्थी बनाते हैं। अब इसमें हमने हाफ स्पून eno डाला। अब इसे अच्छे से मिक्स करना है eno के साथ। अब इसमें हमें वाटर डालना है, पानी डालना है। 1 कप ही पानी लिया है हमने, उसमें से भी हमारा 3/4 कप ही यूज़ होगा। हमें एक लूज सा बैटर बनाना है। सी थोड़ा थोड़ा पानी डालते जाइए, थोड़ा थोड़ा मिक्स करते जाइए। सी इस तरीके से हम इसका एक स्मूथ बैटर बनाएंगे। और इसकी कंसिस्टेंसी अभी मैं आपको दिखाती हूँ। थोड़ा सा ये आटे से जो हम रोटी वाला आटा होता है उससे ज़्यादा लूज़ होना चाहिए, जैसे भटूरे का होता है, इनफैक्ट उससे भी थोड़ा सा ज़्यादा लूज़। सी ये इस तरीके से बन गया है, रेडी हो गया है। अब एक साफ पॉलीथीन लेंगे और उसको एक ग्लास के अंदर रखेंगे। उसका एक कॉर्नर अंदर की तरफ होगा इस तरीके से। उसमें सारा बैटर इसमें डाल देंगे और ऊपर से इसमें हम एक रबर लगा देंगे। नीचे से एक छोटा सा कट लगाएंगे जिससे कि हम जलेबी बना सकें। कढ़ाई में तेज़ गरम करना है तेल को। और अब हम अपने पाइपिंग बैग से ये छोटी छोटी सी जलेबियाँ राउंड शेप बना के देखेंगे। सी इसमें थोड़ी सी एक्सपर्टीज़ की ज़रूरत है, 2-4 बार बनाएंगे तो अच्छे से बनने लगे। तेल काफ़ी अच्छे से गर्म होना चाहिए, तभी ये अच्छे से फूल के ऊपर आएंगी। और तेल बहुत कम भी नहीं होना चाहिए। चाशनी के लिए आप एक चीज़ याद रखिए, चाशनी थोड़ी ठंडी होनी चाहिए। जब हम इसमें से इसको निकालेंगे फ्राइड जलेबी को और चाशनी में डिप करेंगे, एक तो चाशनी इतनी होनी चाहिए कि जलेबी अच्छे से डूब जाए। चाशनी में कंजूसी नहीं करनी है। मैंने वैसे चाशनी कम ली थी, बट फिर भी मैं आपको एडवाइस करूँगी चाशनी ज़्यादा बनाएं। दूसरा, चाशनी बहुत गाढ़ी नहीं होनी चाहिए, वरना आपकी इनमें जलेबी में अच्छे से भर नहीं पाएंगी।
ये देखिए मैंने इतनी सारी बना दी है। ये केवल 1 कप मैदे से बनी हुई है। इनमें देख रहे हैं ना कलर कैसे येलो आ रहा है। अब मैं दिखाती हूँ ये कितनी जूसी है। देखिए इसको तोड़ते हैं हम और ये देखिए इसका रस देखिए मेरे हाथ पे, बहुत ही क्रिस्पी बनी है। पर याद रखिए कि इसको बहुत गर्म चाशनी में नहीं डालना, वरना ये बॉईल हो जाएंगी, क्रिस्पी नहीं बनेगी। सी अब ये बिल्कुल रेडी है, बिल्कुल बाज़ार वाली जलेबी बनी है। तो ज़रूर ट्राई कीजिए मेरी रेसिपी और मुझे कमेंट कीजिए। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, इसे शेयर करें और कमेंट्स भी करें। Thank you so much for watching.